कोविड काल के शुरू होने के साथ ही nagpur मनपा में विकास कार्य पूरी तरह ठप पड़े हुए हैं। कोविड के नाम पर चैम्बर, गटर लाइन, नाली, सड़क मरम्मत सहित कई अत्यावश्यक कामों पर भी रोक लगा दी गई है।
उस पर मनपा का वित्त और लोक निर्माण विभाग ने नए नियम और परिपत्र जारी कर छिटपुट काम पर भी रोक लगाने में जुटा हुआ है, जबकि अगले वर्ष फरवरी महीने में मनपा चुनाव होने वाले हैं। ऐसे में विकास पर ब्रेक लगाने की प्रशासन की नीति के खिलाफ पार्षदों का आक्रोश भड़कने लगा है। इसे देखते हुए 27 सितंबर को मनपा की विशेष सभा मूलभूत सुविधाओं की अनदेखी को लेकर बुलाई गई है।
आज जनता की बहुत सारी समस्याएं हैं। कुछ निर्णय प्रशासन के जो लिए गए हुए हैं वो नियमों के आधार पर नहीं है और उस वजह से बहुत सारे विकास कामों को भी लो-, रोक, अ, प्रशासन के माध्यम से लगाई जा रही है। एक तरीके से नागरिकों के जीवन की नियमित जो समस्या है और उसका मार्ग निकालना ज़रूरी है और इसकी चर्चा nagpur महानगर पालिका के सभागृह में होना ज़रूरी है और नागरिकों की समस्याएं सुलझे, इसलिए हम आने वाले सभागृह में चर्चा करेंगे और शहर की जनता को न्याय मिले, उनकी जो छोटी-छोटी समस्या है उसका निस्तारण हो, इसके लिए निश्चित तौर पर इस सभागृह में चर्चा होगी और जनता को न्याय मिलेगा, ऐसा हमारा मानस है।
कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसे की रिपोर्ट।